कोरोना काल में सोच, मैं प्राध्यापक डॉक्टर sunilkarpe आप सबके साथ वार्तालाप करते हुए मुझे खुशी हो रही है कि बहुत कठिन समय चल रहा है। भारत और पूरा विश्व एक आज बहुत बड़ी बीमारी के दायरे में आया है, लेकिन मैं सबको बताना चाहता हूँ, विश्वास देना चाहता हूँ, कुछ कर गुजरने के लिए मौसम नहीं मन चाहिए, साधन तो जुट जाएंगे, संकल्प का धन चाहिए। और वो संकल्प का धन कहाँ से आता है? हम सब भारत माता के बेटे हैं, बेटियां हैं, और हम सब जानते हैं कि देश में क्रांति करने का काम भारत ने किया है। आज एक यहाँ से मैं छोटी सी कहानी से आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि चलते रहो जिंदगी में, जब आप चलोगे तो आप अंधेरा को भी काट लोगे। इसी प्रकार एक कहानी है कि एक नौजवान लड़का कहीं अपने प्रचार दौरे के लिए निकलता है। रात हो जाती है तो खाना खा के सो जाता है और रात को दो अढ़ाई बजे उसको नींद उसकी खुल जाती है। उसके पास एक छोटी सी लालटेन होती है और वो सोचता है कि मुझे तो 100 किलोमीटर जाना है और अभी तो घने अंधेरा रात फैली हुई है और मेरे पास जो लालटेन है उससे तो 4 कदम ही मुझे दिख रहे हैं, मैं कैसे जाऊंगा 100 किलोमीटर। फिर वही वो बैठ जाता है, सोचता है, बहुत सोचता है, बहुत सोचता है। कुछ लोग हैं ना सिर्फ सोचते हैं, करते कुछ नहीं। उसी प्रकार और फिर वहां से एक थोड़े समय के बाद एक बूढ़ा तेजी से चलता हुआ आता है और उसके हाथ में तो छोटा सा कंदील होता है और उस नौजवान लड़के की तरफ देखता है और पूछता है, बेटा क्यों बैठे हो? बोलता है, क्या करे, बैठे नहीं तो क्या करे, मुझे 100 किलोमीटर जाना है, मैं एक दौरे पे निकला हूँ और अभी तो मेरे हाथ में लालटेन है और उससे तो सिर्फ मेरे को 4 कदम ही दिख रहे, मैं कैसे जाऊंगा 100 किलोमीटर। फिर वो बूढ़ा आदमी उसको बोलता है, बेटे उठ, तू 4 कदम चल, तुझे और आगे के 4 कदम दिखेंगे, ऐसे तू 1000 किलोमीटर क्या 10,000 किलोमीटर तक तू जा सकता है, चल सकता है। अपनी मंजिल का भी ऐसे है भाई और बहनों। कभी-कभी हम सपने में सोचते हैं, कोई छोटा लड़का सोचता है कि मैं डॉक्टर बनूं और उसी में वो खुश रहता है, सच में बन गया तो। कोई लड़का सोचता है मैं इंजीनियर बनूं और वो इंजीनियर में ही खुश होता है, और अगर सच में इंजीनियर बना तो। मन के ख्वाबों को पूरा करने की ताकत चलने में है, कोरोना से लड़ाई करने की ताकत भी चलने में है। कोरोना के लिए जो जो सरकार अपनी जो जो सुझाव देती है, जो जो जिस तरह से प्रयोग करती है, जैसे मास्क लगाए, जैसे सैनिटाइज करे, जैसे हाथ को हमेशा साबुन से धोए, इन सब चीज़ों को आप करो। कुछ लोग बोलते क्या होता है, होने वाले को तो हो जाएगा। Don't think negative. ऐसे लोगों से परे रहो, अपने सेहत का ख्याल खुद करो, जिंदगी में अपने काम को चलाओ। अगर नहीं आप फिजिकली वहां जा सकते तो आप ऑनलाइन काम शुरू करो, लेकिन चलते रहो भाई और बहनों, एक दिन आप अपने मकसद तक पहुंच जाओगे। स्वामी विवेकानंद जी का वचन मुझे याद आया, उन्होंने कहा उठो और भाई और बहनों, तब तक मत बैठो जब तक आप मंजिल तक नहीं पहुंच सकते। इसीलिए मैं आज कोरोना के समय में सबको कहना चाहता हूं, कोरोना की दी हुई सब सुविधाएं जो है, जो योजना है, सरकार की जो स्कीम्स है, उसके बारे में जानो, समझो और उसके ऊपर पॉजिटिव विचारों से उसको कदम उसको पार करो। एक दिन आपकी जिंदगी में खुशहाली आएंगी। धन्यवाद।